Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिससे बालों में थिकनेस आएगी, बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा और बाल सिल्की शाइनी स्मूथ भी होंगे। ये टू स्टेप्स रेमेडी है, प्लीज़ वीडियो को अच्छी तरह से वॉच करें। सबसे पहले लेंगे एक बर्तन और उसमें डालेंगे लगभग तीन कप के जितना पानी। ठीक है, अब जो इसमें हम पहली चीज़ डालेंगे वो डालेंगे दो छोटे चम्मच चाय की पत्ती, टी लीव्स, जो भी आपके घरों में चाय पत्ती हो वो आप डाल सकते हैं। चाय पत्ती नहीं सिर्फ बालों के कलर को डार्क करती है बल्कि बालों को जड़ों से मजबूत भी बनाती है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे छः से सात लौंग, लौंग जिसे हम क्लोव्स भी कहते हैं, ये भी बालों के कलर को डार्क करने के साथ साथ बालों को मजबूत भी बनाते हैं। अब डालेंगे हम एक कटोरी ली है मैंने और उसमें डाला है एक चम्मच के जितना methidaana, जिसे हम फेनुग्रीक सीड्स भी कहते हैं। ये बालों में थिकनेस देगी, बालों में नेचुरल शाइन करे देगी, बालों को कंडीशनिंग करेगी। अब दूसरी चीज़ हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच चावल, मतलब राइस, जो भी चावल हो आपके पास। कोरियन सबसे ज़्यादा अपने बालों और चेहरे पर चावल का यूज़ करती हैं और बुढ़ापे तक उनके बाल काले रहते हैं और स्किन टाइट और यंग रहती है। तो हमने दो चम छोटे चम्मच लिए चावल, एक चम्मच लिया methidaana, अच्छी तरह से दोनों को वॉश किया और इनमें हम इसमें हमने डाल दिया। अब हम इसे रखेंगे गैस पर, गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक तीन कप पानी दो कप तक रह जाए। ठीक है, ताकि इन सब में हमें पानी में गुडनेस मिले। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें। जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। ये देखिए पानी अच्छी तरह से बॉयल हो गया है, लगभग दो कप के जितना रह गया है। अब इसे हम ढककर लगभग आधा से पौन घंटा एक घंटे तक छोड़ सकते हैं। ठीक है, हमने चावल को बहुत ज़्यादा नहीं पकाया था ताकि बिल्कुल अगर पक गए तो प्रॉब्लम हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। आप देखें कि कितना पकाना है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम अच्छी तरह से छान लेंगे। मैंने इसे छन्नी की मदद से छाना है, आप जैसे कंफर्टेबल हो वैसे छान सकते हैं। ये चारों चीज़ें बालों पर कमाल का रिज़ल्ट देगी। अब मैंने इसे छान लिया है, साइड में रखा है। अब एक छोटा सा मैंने प्याज लिया है, लाल प्याज हो तो सबसे बेस्ट है, नहीं तो जो भी प्याज हो आपके पास। प्याज गंजेपन की समस्या को ख़त्म करता है, प्री मेच्योर ग्रे हेयर को ट्रीट करता है, बालों में थिकनेस देता है। लगभग एक छोटा चम्मच हमें चाहिए प्याज का रस।
ठीक है, मैंने प्याज का रस निकाल लिया है। अब जो हमने पानी बनाया था उसमें से हम 10 से 12 चम्मच डालेंगे इसमें, जिसमें हमने प्याज लिया था। ठीक है, अब मैंने इसमें डाला है। आप अपने, ये सिर्फ जड़ों के लिए चाहिए हमें, तो आप उसके हिसाब से लेंगे। अब इसमें सिर्फ 5 से 7 ड्रॉप डालेंगे लेमन जूस से। इससे क्या होगा कि जो ऑनियन की स्मेल है वो नहीं आएगी बालों से, और उसके साथ साथ अगर डैंड्रफ है तो वो भी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि विटामिन सी होता है। उसके बाद डालेंगे 4 से 5 ड्रॉप किसी भी एसेंशियल ऑयल के, या आप एक विटामिन ई का कैप्सूल भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर एसेंशियल ऑयल ऐड किया। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे सिर्फ आपको बालों की जड़ों में लगाना है, इसका काम सिर्फ जड़ों में है। ठीक है, बालों की लेंथ पर आप चाहें तो ऑयल लगा सकते हैं, पर इसे जो हमने बनाया था उसे सिर्फ बालों की जड़ों में या स्प्रे बॉटल में डालकर लगाएं या कॉटन के हेल्प से। उसके बाद लगभग 1 घंटा छोड़ें। उसके बाद जो हमारा बाकी का पानी बचा था उसमें हम डालेंगे अपना शैम्पू। देखिए, कोई भी बिल्कुल माइल्ड शैम्पू हो सके तो बेबी शैम्पू का यूज़ करें। मैं ज़्यादा करके बेबी शैम्पू का ही यूज़ करती हूँ कि उसमें, क्योंकि उसमें केमिकल नहीं होते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 1 घंटे के बाद आप पहले उसे लगा लें। 1 घंटे के बाद इस शैम्पू से आप अपने बालों को वॉश करें। वीक में 1 से 2 बार करें और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें।